हेलो दोस्तों, CTET का notification out हो चुका है, है ना। जुलाई 2024 वाला notification out हो चुका है, ठीक है। और इसकी exam date वगैरह भी डिसाइड हो चुकी है, सात जुलाई को है, सात जुलाई को है 2024, सात जुलाई को है एग्ज़ाम के लिए। अभी मोटा मोटा आपको लगभग तीन महीने के आसपास मिले हैं, तीन से साढ़े तीन महीने मिले हैं आपको, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पे देखते हैं, डिटेल में बताऊंगा, ये थोड़ी वीडियो बड़ी होगी, ठीक है। एप्लीकेशन कितने से कितने डेट के बीच में डाल सकते हो, सात मार्च से लेके दो अप्रैल तक, सात मार्च से लेके दो अप्रैल तक आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, फॉर्म के लिए, paper 1 paper 2 दोनों के लिए, ठीक है। अब लास्ट कब है, लास्ट डेट बारह बजे से पहले, बारह बजे होने से एक मिनट पहले, ठीक है। और ये किसके है, दिन के हैं, किसके, दिन के, दिन के बारह बजे। एम लिखा हुआ है, ध्यान से देखना, कोई एम के चक्कर में पड़ जाए, रात में देख, ज़्यादातर में रात में होता है। और एग्जाम कब होगा, सात जुलाई को होगा, आपको पता होगा। आगे बढ़ें, मैं सारी नोटिफिकेशन को मैं डिटेल में समझाऊंगा आज, ठीक है। कंडक्ट कौन करवाएगा, पेपर कौन कंडक्ट करवाएगा, Central Board of Secondary Education, मतलब सीबीएसई, सीबीएसई दिल्ली को कंडक्ट करवाएगा पेपर को, ठीक है। के बारे में आपने जानकारी ले ली और मैंने भी अभी बताया, ये सेम ही जानकारी यहाँ पे है कि सात मार्च से लेके दो अप्रैल तक के बीच में फॉर्म भरा जा सकता है और दिन के दिन के बारह बजे से एक मिनट पहले लास्ट है, दो बजे, दो अप्रैल को बारह बजे से एक मिनट पहले होगा और exam date ये है, ठीक है, सात जुलाई। अब आ जाते हैं भाई, एग्जामिनेशन डेट वगैरह ये सारी चीज़ें दे रखी है। और इसके बाद कैंडिडेट कैन अप्लाई, कैसे अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन थ्रू वेबसाइट, वेबसाइट पे यहाँ पे जाना है, रजिस्टर्ड करना है और ये सारे रूल्स एंड लॉज आपको फॉलो करने पड़ेंगे। स्टेप्स वगैरह हैं, स्टेप्स दे रखे हैं। सबसे पहले कैसे सबमिट करा जाएगा, method of submission of online application form कैसे करेंगे। सबसे पहले लॉगिन करेंगे, लॉग ऑन करेंगे इसमें वेबसाइट पे, CTET पे, CTET nic dot in पे करेंगे और फिर उसके बाद अप्लाई ऑनलाइन पे जाएंगे और सारा प्रोसीजर ये तीनों चारों आप जैसे प्रिंट कंफर्मेशन पेज वगैरह कर लेना है, डेबिट क्रेडिट कार्ड से आपको पेमेंट करनी है, साइन फोटो सिग्नेचर, ये सारी चीज़ें आपको वहाँ पे अपलोड करनी पड़ेगी, ठीक है। ये तो रहा रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस।
ठीक है। ये कैफ़े वाले के सामने बढ़िया से आराम से आप फॉर्म। और फिर उसके बाद इसमें क्या कह रहा है, ऑनलाइन अपलोडिंग स्कैन इमेजेस क्या क्या है, ये सारी चीज़ें बतानी है, किससे कितने केबी से, तीन केबी से लेके तीस केबी के बीच में ये लेंथ ब्रेथ बता रखी है कितनी, और सिग्नेचर वगैरह फोटो वगैरह की सारी बता रखी है। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है। इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि जो फी है ना, फी जनरल से कोई बच्चा हो या ओबीसी से बच्चा हो, जनरल वही ईडब्ल्यूएस में आता है paper 1 के लिए, paper 1 या paper 2 एक देता है कोई, paper 1 या paper 2 और दे रखा है ना, या यहाँ पे या paper 1 दे रहा है या paper 2 दे रहा है, इसके लिए फीस कितनी है, हजार रुपए, चाहे paper 1 दे चाहे paper 2। अब paper 1 किसके लिए होता है, सिक्स फर्स्ट से लेके फर्स्ट से लेके सिक्स तक के टीचर के लिए होता है, ठीक है। और प्राइमरी प्राइमरी टीचर के लिए क्या होगा, paper 1, और फिर जूनियर के लिए क्या होगा, paper 2। तो अगर चाहे उनमें से कोई एक दो, paper 1 दो या paper 2 दो, तो आपको कितना देना पड़ेगा, एक हजार रुपए अगर आप जनरल और ओबीसी से आते हो। एससी एसटी और डिसेबल्ड पर्सन के लिए पाँच सौ रुपये है, फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट है यहाँ, ठीक है। अगर कोई बंदा ऐसा है, कोई भी ऐसा अभ्यर्थी है जो दोनों पेपर देना चाहता है, उसके लिए कितना है, बारह सौ रुपये है। उसके लिए दोनों पेपर के लिए, paper 1 मतलब प्राइमरी टीचर के लिए और paper 2 जूनियर पेपर के लिए, दोनों का मिला के कितना होना चाहिए, बारह सौ, ठीक है। और डिसेबल्ड है तो उसके लिए छह सौ रुपये, ठीक है, यहाँ तक। और मेथड क्या है, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और इंटरनेट बैंकिंग से आप दे सकते हैं। ये आपको समझ में आ गई होगी फीस स्ट्रक्चर के बारे में, ठीक है। अब इसके बाद क्या क्या क्राइटेरिया है, ठीक है। करेक्शन अपडेशन डिटेल क्या है, ये करेक्शन के लिए टाइम आएगा, एग्जामिनेशन सिटी से पहले आ जाएगा। एग्जामिनेशन सिटी आप करेक्ट नहीं कर सकते, बाकी सारी चीज़ें करेक्ट करवा सकते हो, एग्जामिनेशन सिटी नहीं करेक्ट करवा सकते। यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है एग्जामिनेशन सिटी आप करेक्ट नहीं करवा सकते। बाकी और सारी चीज़ें जहाँ पे आपको अलाउड कर दिया जाएगा वहाँ पे आपको then, पेपर देने जाना ही पड़ेगा, आपने अगर कोई मिस्टेक बाय मिस्टेक कर रखी है तो, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाते हैं भैया, ठीक है। डिटेल क्या है, एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करेंगे, the dates of downloading admit card will be available on the CTET website. ये CTET वेबसाइट से देखना है, किसी प्राइवेट वेबसाइट से नहीं। और वेबसाइट ये है CTET CTET nic dot in, ठीक है। और यहाँ पे सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी साइट पे। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, क्या है डिटेल।
ये भी कुछ ऐसा कुछ खास नहीं है, है तो सारे नोटिफिकेशन खास, लेकिन अभी आपको समझ आपको जहाँ ज़रूरत होगी वहाँ। अब देखो एग्ज़ाम के लिए exam date, exam date है सात जुलाई, सात जुलाई, सात जुलाई को है exam date, seven July दो हज़ार चौबीस, सेवन जुलाई दो हज़ार चौबीस में एग्ज़ाम है। paper 1 सुबह के टाइम होगा, मॉर्निंग के शिफ्ट में साढ़े नौ बजे से लेके बारह बजे तक, ढाई घंटे का पेपर होता है। डेढ़ सौ प्रश्न आते हैं। कितने प्रश्न आते हैं? डेढ़ सौ प्रश्न आते हैं। आगे इस पे चर्चा होगी। और फिर उसके बाद paper 2 इवनिंग शिफ्ट में होगा, आफ्टरनून शिफ्ट में होगा। और ये कितना है, इवनिंग ही लगा लो इसको, दो बजे से लेके साढ़े चार बजे तक ढाई घंटे का ये पेपर होगा, paper 2. ठीक है। जिन्होंने भाई दोनों पेपर भर रखे हैं तो एक ही सेंटर मिलेगा उसको। उसको दिन में पहले मॉर्निंग शिफ्ट में कौन सा पेपर देना है, paper 2 देना है, जूनियर वाला देना है, और फिर उसके बाद प्राइमरी वाला कब देना है, प्राथमिक वाला कब देना है, के बाद वाले में एक ही सेंटर मिलेगा। आगे बढ़े भाई, आगे बढ़ रहे हैं, आपको सारी चीज़ें पता चल रही है। और मोड ऑफ ये जो एप्लीकेशन है एक्सेप्ट कहाँ होगा, बहुत जने कहेंगे कि भाई ऑनलाइन ऑफलाइन, ऑनलाइन ही होगा, ऑफलाइन नहीं होगा, ऑफलाइन नहीं होगा। ध्यान से सुन लो, ऑफलाइन फॉर्म सबमिट नहीं होगा, बात को ध्यान में रखो, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन ही होगा। आगे आते हैं भाई। अब इसमें क्या दे रखा है, एलिजिबिलिटी है। एलिजिबिलिटी इसमें थोड़ा सा चेंज हुआ है, एलिजिबिलिटी ध्यान से देखना भाई। एलिजिबिलिटी में क्या होता था कि पहले जो फर्स्ट ईयर या तो कंप्लीट हो DLED, dled, JBT, paper 1 के लिए बता रहा हूँ, जेबीटी, टीसी अगर कंप्लीट है, कंप्लीट है, कंप्लीट है, पास्ट है, दोनों साल हो चुके हों, या फर्स्ट फर्स्ट ईयर का पेपर हो, फर्स्ट फर्स्ट ईयर कंप्लीट हो, फर्स्ट ईयर कंप्लीट हो या दोनों साल कंप्लीट हो, तब तो आपको भर सकते थे, ठीक है। ऐसे b.Ed वाले में भी लगा लो, b.Ed वाले में, b.Ed जिसका है, paper 2 के भी बता देता हूँ, फर्स्ट ईयर हो जाए और सेकेंड ईयर में अपीयरिंग वाले को आप भर सकते हो। लेकिन इस बार क्या है कि आपने एडमिशन ले रखा है ना, तब भी आप भर सकते हो। अगर आपने एडमिशन ले रखा है, फर्स्ट ईयर में ही है, एडमिशन भी है, तब भी आप भर सकते हो। एडमिशन हुआ भी है तब भी आप भर सकते हो, एग्जाम फॉर्म भर सकते हो, फॉर्म फिल कर सकते हो, फॉर्म कैन ठीक है, आगे बढ़े भाई, आगे बढ़ते हैं। नोटिफिकेशन ये है, यहाँ तक बता दिया है। Signature, structure of content, structure of content का क्या है, पेपर कैसे होगा, ध्यान से देखो। देखो paper 1 अभी मैंने जस्ट बताया, paper 1 किसके लिए है, paper 1 class 1st से लेके 5th तक, class 1st to 5th, मतलब प्राइमरी के लिए, प्राइमरी के लिए paper 1। Paper 2 किसके लिए होता है, paper 2 होगा छठी से आठवीं के लिए, six to eight, six to eight, छठी से आठवीं के लिए है, छठी क्लास से लेके आठवीं क्लास तक के लिए है। अब देखो भाई, paper 1 के लिए जो प्राइमरी टीचर के लिए है, प्राइमरी टीचर के लिए है क्या-क्या सब्जेक्ट पूछे जाते हैं, क्या-क्या सब्जेक्ट पूछे जाएंगे, इसके बारे में थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। Paper 1 के लिए क्या-क्या पूछा जाएगा। सबसे पहले भाई पूछा जाएगा सीडीपी। सीडीपी इसको बाल विकास कह देंगे। सीडीपी क्या हो जाएगा, बाल विकास हो जाएगा। फिर गणित पूछा जाएगा, बाल विकास, बाल विकास व शिक्षण शास्त्र, शिक्षण शास्त्र जो 30 नंबर का है। और फिर उसके बाद गणित है, उसके बाद क्या है, गणित है और वह शिक्षण शास्त्र, गणित के भी शिक्षण शास्त्र 15 प्लस 15 30 नंबर के होंगे, मार्क के होंगे, 30 30 ये देखो यहाँ पे हो गए, ठीक है। 30 एमसीक्यूज पूछे जाएंगे, तीन, 30 प्रश्न पूछे जाएंगे और तीस ही, 30 ही क्या होंगे, के मार्क्स होंगे, मतलब हर एक क्वेश्चन के लिए एक मार्क है। फिर उसके बाद एनवायरमेंटल स्टडी, ठीक है, पर्यावरण अध्ययन, जो हिंदी मीडियम के लिए उनके लिए बता रहा हूँ मैं, और उसके शिक्षण शास्त्र 15 15, लगभग 15 15, ठीक है, ये 30 मार्क का है। देखो 30 एमसीक्यूज 30 मार्क के होंगे। और फिर उसके बाद लैंग्वेज, लैंग्वेज में, लैंग्वेज के लिए आप हिंदी भर सकते हो, हिंदी भर सकते हो, इंग्लिश भर सकते हो, उर्दू भर सकते हो, भी लगभग 20 लैंग्वेजेस भर सकते हो, आप जिसमें भरना चाहो उसमें भर सकते हो। 20 लैंग्वेजेस होंगी, बहुत सारी लैंग्वेजेस हैं, मैं दिखा दूंगा आपको। उर्दू भर सकते हो, संस्कृत भर सकते हो पहले वाले में। तो अगर आप हिंदी भाषी में हैं तो मैं तो कहूँगा आप पहले वाले में फर्स्ट लैंग्वेज क्या करोगे, हिंदी चूज करो। लैंग्वेज 1 में क्या चूज करो, हिंदी चूज करो, इसकी हिंदी ठीक है, ठीक है, ज़्यादातर की हिंदी ठीक होती है तो लैंग्वेज में आसान, यहाँ पे आसानी हो जाती है आपको समझने में। फिर लैंग्वेज 2 में आप क्या रखोगे, लैंग्वेज 2 में, लैंग्वेज 2 में इंग्लिश रखो जो आपको कम आती है थोड़ी सी। लैंग्वेज 2 में आपको जो थोड़ी कम आती है उस चीज़ को रखो। लैंग्वेज 2 में आपको क्या रखना है, इंग्लिश रखना है। क्या रखना है, इंग्लिश रखना है। 15 और 15 का रोल रहेगा इसमें। बात समझ में आ रही है आपको? तो ये पूरा पेपर क्लियर हो जाएगा। और टोटल कितने, 150 मार्क के होंगे। कितने मार्क के होंगे, 150 मार्क और 150 मिनट, एक क्वेश्चन के लिए 1 मिनट, एक क्वेश्चन के लिए 1 मिनट, ठीक है। ये तो रहा पेपर कौन सा, 1 जूनियर के लिए। और क्या क्या है सिलेबस, सिलेबस देख लीजिए इनका सिलेबस, सिलेबस नहीं बताया अभी, ये सारी चीजें हैं। नेचर ऑफ स्टैंडर्ड क्वेश्चन ये है, कि भाई बच्चे कौन से बच्चों को ध्यान में रखा जाएगा, ग्रुप कौन से बच्चों के ग्रुप में ध्यान रखा जाएगा, छः साल से ग्यारह साल के बच्चों के लिए, छः साल से ग्यारह साल के बच्चों की टीचिंग के लिए सारी चीज़ें ध्यान में रखी जाएंगी, ठीक है। लैंग्वेजेस कौन कौन से है, लैंग्वेजेस इंग्लिश है, हिंदी है, मैंने बताया था ना, आसामी है, बंगाली है, गारो है, फिर उसके बाद गुजराती है, कन्नड़ है, खासी है, मलयालम है, मणिपुरी है, और मराठी है, मीज़ो है, नेपाली है, उड़िया है और पंजाबी है। यहाँ पे संस्कृत है, तमिल है, तेलुगु है, तिब्बतियन है, और इसके बाद क्या है, उर्दू है। आप इनमें से मैं मैंने बताया ना फर्स्ट लैंग्वेज सेकंड लैंग्वेज इसमें से भर सकते हो आप, ठीक है। ये सारी चीज़ें ऑप्ट कर सकते हो, दो लैंग्वेज इन्हीं में से ही ऑप्ट करने हैं। कितने, एक दो तीन चार पाँच, पाँच पाँच दस पंद्रह बीस, बीस लैंग्वेजेस। कितनी लैंग्वेजेस हैं, बीस लैंग्वेज। तो इसे चूज करना पड़ेगा, एल वन एल टू, जो आप कंफर्टेबल हैं उसमें भर दो, ठीक है। अब इसके बाद आ जाते हैं paper 2 के लिए, जो कि कौन सी क्लास के लिए है, जो कि है छठी से लेकर छठी से लेके छठी से लेके आठवीं तक के लिए, छठी से लेके आठवीं तक। अब इसमें चॉइस है, ध्यान से देखना। सीडीपी सेम है, सीडीपी बाल विकास सेम है, बाल विकास सेम है, मैथ और साइंस, मैथ और साइंस ले सकते हो तो वो साठ मार्क का आएगा। मैथ और साइंस कितने मार्क का आएगा, साठ मार्क का। मैथ और साइंस एक साथ में ले सकते हो। अगर मैथ साइंस नहीं लेते हो तो भाई मैथ साइंस नहीं लेता है, एसएसटी लेता है तो वो भी साठ मार्क का आएगा। आपको चॉइस करना है, मैथ साइंस से भरोगे कि एसएसटी से भरोगे, ये ऑप्शन आता है। और फिर उसके बाद लैंग्वेज में मैंने बताया है अभी जो प्राइमरी वाले के सीन है वैसे ही इसका, ठीक है। यहाँ तक बात समझ में आ जाएगी कितने एमसीक्यूज हैं, डेढ़ सौ एमसीक्यूज हैं, डेढ़ सौ मार्क हैं और डेढ़ सौ मिनट भी है टाइम के लिए। मिनट भी कितने हैं, डेढ़ सौ है। नो नेगेटिव मार्किंग है, ध्यान में रखना, दोनों में नो नेगेटिव मार्किंग है, नो नेगेटिव मार्किंग। मार्किंग क्या है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, इस बात को बहुत अच्छे तरीके से ध्यान में रखना इस बात को, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग है तो कभी दबा के लगाओ, दिक्कत नहीं। लैंग्वेजेस के लिए भी वही बीस लैंग्वेजेस हैं जो अभी मैंने प्राइमरी वालों के लिए बताया था, ठीक है, प्राइमरी वालों के लिए बताया था। अभी चूज करने के लिए ये बीस के बीस लैंग्वेजेस हैं, यही चूज कर सकते हैं। इन्हीं में से आपको क्या करना है, टू लैंग्वेज ऑप्ट करनी है। कितने लैंग्वेज ऑप्ट करनी है। आ जाते हैं पेपर किस में होगा, पेपर पेपर के क्वेश्चन किस में होंगे, बाइलिंगुअल होंगे, हिंदी और इंग्लिश में, दो में होंगे, और इंग्लिश में। बात समझ में आ रही है। और ज़्यादातर किससे बेस पे होंगे, एनसीईआरटी बेस पे होंगे। एमसीक्यूज किस पे होंगे, एनसीईआरटी बेसिस पे होंगे। एनसीईआरटी के सिलेबस को, मतलब यहाँ से क्या है कि एनसीईआरटी को कंपलसरी है पढ़ना, एनसीईआरटी को। और एनसीईआरटी और पेपर कौन करवा रहा है भाई, CTET तो ले रहा है, लेकिन CTET कौन करवा रहा है, CTET को कंडक्ट करवा रहा है सीबीएसई। और सीबीएसई कहाँ से पेपर बनाते हैं, सीबीएसई कहाँ से पेपर बनाती है, एनसीईआरटी में से। कहाँ से, एनसीईआरटी में से। कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आज सारी चीज़ें मैं यहाँ पे समझाऊंगा।
एबिलिटी, एप्लीकेबिलिटी ये है लाइफ टाइम के लिए होता है, वैलिडिटी भी लाइफ टाइम। एप्लीकेबल किस, सॉरी एप्लीकेबल किसके लिए होगे, एप्लीकेबल किसके लिए होगे, KVS, NVS, central Tibetan school और सारी चीज़ें जहाँ भी आपको मान्यता है, दमन दीव और इन सारे दादर नगर हवेली, लक्षद्वीप और एनसीटी दिल्ली के जितने भी एग्ज़ाम होंगे इनके, वो CTET वहाँ पे वैलिड होगा। CTET क्या होगा, वैलिड होगा। और ये इसकी वैलिडिटी कब तक की है, सर्टिफिकेट की वैलिडिटी तो लाइफ टाइम के लिए है, लाइफ टाइम के लिए, लाइफ टाइम और लाइफ टाइम इसके लिए, लाइफ टाइम के लिए। कोई दिक्कत? आगे बढ़ते हैं भाई। एग्जाम सेंटर, एग्जाम सेंटर के लिए भाई दे रखा है, सिटी वगैरह बता रखा है, को, कौन से सिटी में अभी बताएगा। लगभग 160 के आसपास, ठीक है। अभी अगर ऑप्शन आगे आता है तो बता देता हूँ मैं। ये एडमिट कार्ड कहाँ पे होंगे भाई, साइट से ही डाउनलोड करने पड़ेंगे, साइट से डाउनलोड करने पड़ेंगे आपको। और एग्जाम सेंटर के लिए कितना, 120 मिनट पहले, लगभग 200 मिनट पहले, 120 मिनट पहले मतलब दो घंटे पहले आपको एग्जाम सेंटर में पहुंचना है और आपको एग्जाम जहाँ पे देना है वहाँ उस सेंटर पे पहुँचना है टाइम पे, ठीक है। एग्जाम फीस फिर से बता दी गई है, एग्जाम फीस मैंने पहले ही बता रखा है, जनरल के लिए हज़ार रुपये है, अगर चाहे वो पेपर वन देता है चाहे पेपर टू देता है जनरल ओबीसी के लिए, और एस सी एस टी और डिसेबल के लिए पाँच सौ रुपये है, लेकिन दोनों जो देता है उसके लिए बारह सौ रुपये है और एस सी एस टी और डिसेबल पर्सन के लिए छः सौ रुपये है और जनरल ओबीसी के लिए बारह सौ रुपये। यहाँ तक बात समझ में आ रही होगी आपको, आई होप। अब हाँ, और सारी चीज़ें दे रखी हैं। सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेट कहाँ मिलेगा, सर्टिफिकेट मिलेगा, मार्कशीट सर्टिफिकेट कहाँ पे मिल जाएगा, डीजी लॉकर पे। कहाँ पे साइन अप करना पड़ेगा आपको, और डीजी लॉकर पे ही साइन अप करना पड़ेगा। डीजी लॉकर पे आप अपना अकाउंट बनाएंगे और फिर वहाँ से आपको मार्कशीट डाउनलोड, ठीक है। डीजी लॉकर अकाउंट बनाना ही पड़ेगा आपको, ठीक है। एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन पहले क्या होता था कि कुरियर होके आता था, लेकिन अब इसका रूल चेंज हो गया और उन्होंने क्या करा, डीजी लॉकर पे। और स्कैन कॉपी वगैरह कैसे है एग्ज़ाम देने के बाद की सारी चीज़ें और लीगल जस्टिस वगैरह के लिए सारी बता रखी हैं। अब आ जाते हैं यहाँ पे सिलेबस कैसा है। सिलेबस पेपर वन के लिए, पेपर वन प्राइमरी स्टेज के लिए, प्राइमरी स्टेज के लिए पहली से पांचवी क्लास, फर्स्ट टू, देखो कैसे लिखा है यहाँ पे, टाइपिंग कितनी तगड़ी एरर हुई है, टाइपिंग एरर। देखो भाई, एक न्यूमेरिकल वैल्यू है, एक न्यूमेरिकल वैल्यू है, दूसरी क्या है, रोमन वाली, ठीक है ना। नोटिफिकेशन कभी कभी ऐसे नोटिफिकेशन में मिस्टेक भी रहती है, लेकिन वो अपना एक्सेप्ट भी कर लेते हैं। फर्स्ट fifth class के लिए, जूनियर के लिए, जूनियर नहीं प्राइमरी के लिए, प्राइमरी के लिए, लिए तो अभी प्राइमरी स्टेज के लिए, प्राइमरी क्लासेस के लिए, प्राइमरी टीचर। तो क्या क्या है, सबसे पहले जो मैंने बताया था बाल विकास, बाल विकास के लिए, बाल विकास के लिए ये रहे, बाल विकास के लिए भाई बाल विकास कितने मार्क का आएगा, तीस क्वेश्चन आएंगे और पंद्रह क्वेश्चन सीडीपी बाल विकास से, बाल विकास, बाल विकास से, बाल विकास में क्या क्या है, concept of development, its relation with learning, ये सारी चीज़ें और ऐसे language, thoughts, multi multi dimension intelligence, critical perspective of construct of intelligence, ये सारी चीज़ें दे रखी हैं। ये पोर्शन है, सब्जेक्ट वगैरह है, कभी तो डिटेल में जब मैं पढ़ाऊंगा तब बताऊंगा आपको सारी चीज़ें। ये टॉपिक है। फिर उसके बाद है इंक्लूसिव Education के लिए पांच क्वेश्चन आएंगे, कितने, पांच मार्क, पांच क्वेश्चन इंक्लूसिव Education के लिए आएगा। Concept of inclusive education and understanding children with special need के लिए पांच क्वेश्चन दे रखे हैं स्पेशल नीड के लिए। और फिर उसके बाद है लर्निंग पेडागोजी, लर्निंग पेडागोजी में दस क्वेश्चन है। तो इसके तीन पार्ट हुए, एक तो हुआ पंद्रह मार्क का, फिर उसके बाद पाँच मार्क का, फिर उसके बाद दस मार्क का, ये टोटल हो गए मार्क का। बात समझ में आ गई, मार्क्स के ये हो गए। फिर उसके बाद आपका होगा गणित आ गई। गणित में क्या क्या कंटेंट है, गणित के सिलेबस देख लीजिए, और गणित के लिए सिलेबस देख लीजिए, मैथमेटिक्स के लिए ये कौन से प्राइमरी के लिए बता रहा हूँ मैं, इसमें भी तीस क्वेश्चन निहित है और तीस क्वेश्चन में से पंद्रह क्वेश्चन क्या है, ज्योमेट्री, शेप्स, शेप्स के लिए आएगा, solids, us, numbers, addition, subtraction, multiplication, division, measurement, weight और टाइम, ये सारी चीज़ें इसमें आएंगी। फिर इसके बाद ये वॉल्यूम है, डाटा हैंडलिंग है, पैटर्न है और मनी से रिलेटेड सारे कंसेप्ट आएंगे। और पेडागोजिकल इश्यूज भी आएंगे, पेडागोजिकल इश्यूज, पेडागोजिकल ये पंद्रह मार्क का है, ये कितने मार्क का है, पंद्रह क्वेश्चन है, पंद्रह मार्क के। फिर इस पे आ जाते हैं एनवायरमेंटल स्टडी, पर्यावरण के बारे में, ये सिक्स थीम से क्वेश्चन आएंगे। आपको क्या करना पड़ेगा, जो सिक्स थीम्स है ना, सिक्स थीम्स आपको first to eighth N C R T, C R T, E V S, E S पढ़नी है, एस एस टी पढ़नी है और साइंस पढ़नी है। अगर आपने पढ़ रखा है तो इसमें से आपके पंद्रह में से पंद्रह आएंगे, हंड्रेड परसेंट लिखवा लो मेरे से, ठीक है। अगर आपने ये पढ़ रखा है, सिर्फ इतने ही मैं बता दिए, ये पंद्रह में से पंद्रह है। और फिर उसके बाद पेडागोजिकल इशू भी ये पंद्रह मार्क के हैं, तो, तो मैं करवा दूंगा, मैं भी मैं गारंटी लेता हूँ कि पंद्रह में से पंद्रह मैं ही दिलवा दूंगा, ठीक है, अगर सही से कोई तैयारी करता है तो। लेकिन CTET में बहुत बंदे फेल होते हैं, मैं बता रहा हूँ, CTET ओनली टेन परसेंट आदमी पास होते हैं। अगर दस लाख फॉर्म आता है ना तो एक लाख जने पास होते हैं। CTET का एक रूल आ जाते हैं भाई।
यहाँ पे, ठीक है। पेडागोजिकल इशू है इसके लिए लैंग्वेज वन के लिए तीस मार्क का, और ग्रामर इसमें पूछेंगे कुछ unseen passages, two unseen passages आएंगे, ड्रामा और इन सारी चीज़ें पोएम वगैरह से आएंगी। और ये लैंग्वेज वन के लिए है, लैंग्वेज भाषा वन, भाषा वन के लिए, भाषा पहली जो लेंगे के लिए पोएम भी आएगी, एक पोएम आएगी, एक क्या आएगा, प्रोज आएगा, दो पैसेज आएंगे, ठीक है। और इसमें कुछ ग्रामर के भी, ग्रामर भी टॉपिक इंक्लूड हो जाएगा, व्याकरण भी इंक्लूड हो जाएगा। और फिर पैडागोजिकल इशू है पंद्रह मार्क के, पैडागोजिकल लैंग्वेज में क्या इशू आते हैं उसके बारे में है, पैडागोजी के लैंग्वेज डेवलपमेंट के नेचर क्या होने चाहिए, उसके बच्चों में प्रॉब्लम क्या आती है। लैंग्वेज टू में आ जाते हैं, लैंग्वेज टू में भाई दो अनसीन पैसेज आएंगे, लेकिन दोनों क्या होंगे, वो ग्रामर भी होगा, वर वर्बल एबिलिटी होगी, कॉम्प्रिहेंशन होगा। इसमें दोनों क्या होंगे, प्रोज होंगे, क्या होंगे, प्रोज होंगे, मतलब गद्य होंगे, क्या होंगे, गद्य होंगे, गद्यांश होंगे, गद्यांश होंगे, ठीक है ना, पद्यांश नहीं होंगे, पद्य भी होंगे। और इसके बाद क्या है, पंद्रह क्वेश्चन के लैंग्वेज डेवलपमेंट के आ जाएंगे, ठीक है। बहुत बड़ी वीडियो हो रही है भाई। ऐसे आ जाते हैं paper 2 के लिए। paper 2 में चाइल्ड डेवलपमेंट पहला सेम प्रोसेस है जैसे प्राइमरी वालों के लिए। फिर उसके बाद है पाँच नंबर स्पेशल चाइल्ड के लिए है, इंक्लूसिव Education और स्पेशल नीड के लिए, स्पेशल नीड के लिए है पाँच, पाँच मार्क, ठीक है। और दस मार्क का ये है लर्निंग पेडागोजी, लर्निंग पेडागोजी आ जाएगी। अगर लर्निंग पेडागोजी आप कर रहे हो तो अच्छे से बहुत सारे कंटेंट कर लोगे। और फिर उसके बाद आ जाता है मैथ्स। अगर जो मैथ्स ऑप्ट करता है, मैथ्स और साइंस ऑप्ट करता है, तो मैथ्स के, मैथ्स और साइंस जो ऑप्ट करता है वो साठ मार्क का है। साठ मार्क्स में से तीस मार्क क्या हो जाएंगे मैथ का। सबसे पहले सीधा सीधा गणित के लिए तीस मार्क, गणित के लिए कितने हो जाएंगे तीस मार्क, तीस मार्क गणित। और फिर उसके बाद क्या क्या टॉपिक है, नंबर सिस्टम है, अलजेब्रा है, नंबर सिस्टम है, ठीक है, अलजेब्रा है, और क्या है, ज्योमेट्री है, ज्योमेट्री है, नंबर सिस्टम, अलजेब्रा, ज्योमेट्री है। फिर उसके बाद पैडागोजिकल इशू है, पैडागोजिकल इशू है कितने मार्क का, दस मार्क का। पैडागोजिकल इशू कितने, दस मार्क का है, दस मार्क का, दस क्वेश्चन है, दस मार्क, ठीक है। अब साइंस, साइंस से क्या रिलेटेड आएंगे, साइंस से, साइंस में देख लो भाई, साइंस में क्या क्या आएंगे, साइंस में, साइंस में भाई बीस क्वेश्चन आएंगे, साइंस में बीस क्वेश्चन आएंगे, फूड से रिलेटेड आएंगे, मटेरियल से रिलेटेड आएंगे, world of living, moving things, people and ideas, where things work, ठीक है, नेचुरल फिनोमिना, नेचुरल रिसोर्सेज, ये सारी चीज़ें यहीं से आएंगी, ठीक है। ये मोस्टली केवीएस का ही सिलेबस रखा है, ठीक है। और दस मार्क का क्या है, पैडागोजिकल इशू आएंगे, पैडागोजिकल इशू हो बताओ मुझे, यहाँ तक बात समझ में आ रही होगी। अब मान लो आपने साइंस नहीं लिया, एसएसटी लिया, सोशल साइंस ले रखा है, तो हिस्ट्री के ये कंटेंट आएंगे। ये है क्लास सिक्स से लेके टेंथ तक के सिलेबस एसएसटी। चालीस क्वेश्चन इसमें फटाफट दे देंगे ये वाले, और बीस क्वेश्चन पैडागोजिकल इशू आएंगे, बीस आएंगे। देखो जियोग्राफी के लिए दे रखा है, और फिर उसके बाद social science, social and political life, और फिर उसके बाद आपके कॉन्स्टिट्यूशन वगैरह, पैडागोजिकल इशू मैंने बताया ना बीस मार्क का है, पैडागोजिकल इशू मार्क के हैं, पैडागोजिकल इशू कितने हैं बीस। फिर उसके बाद आ जाता है लैंग्वेज वाला खेल। भाई लैंग्वेज के लिए मैंने बताया था भाषा वन अगर जो लेता है तो उसके लिए क्या है, एक तो प्रोज दे देंगे, दो अनसीन पैसेज देंगे। कितने? दो अनसीन पैसेज देंगे, एक तो प्रोज दे देंगे और दूसरा क्या दे देंगे, दूसरा पोएम देंगे, दूसरा क्या देंगे, पोएम देंगे। और फिर उसके बाद पैडागोजिकल पंद्रह मार्क का ये था और पंद्रह मार्क का पैडागोजिकल। दूसरे वाले में आज जो लैंग्वेज भाषा टू में, भाषा टू में आपको क्या कर दिया जाएगा, कॉम्प्रिहेंशन दिया जाएगा और दोनों अनसीन पैसेज प्रोज ही रहेंगे, तो पोएम का कोई रोल नहीं होगा। और इसका पैडागोजिकल इशू ये ज़्यादातर इसमें क्या बोला है, फॉर डिटेल सिलेबस फर्स्ट से एट्थ क्लास तक के लिए दिया जाएगा एनसीईआरटी रेफरेंस बुक के लिए। और मैं एट्थ नहीं बोल रहा हूँ, मैं टेंथ तक के लिए बोल रहा हूँ, ताकि आप अच्छे से हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट इस बार क्वालिफाई हो जाओ। ठीक है, paper 2 के लिए बात हुई है। और फिर उसके बाद ये क्या क्या चीज़ें हैं, पेपर कैसे कंडक्ट होगा, ये सारी चीज़ें यहाँ पे बताई गई हैं। तो ओवरऑल आपको समझ में आ गया होगा। तो थैंक यू सो मच. अगर आपको ये वीडियो समझ में आई हो, पसंद आई हो तो।